जय हिंद, जय bharat. दोस्तों, भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव की फांसी का दिन निकट आ गया था। 11 फरवरी 1931 को प्रीवी काउंसिल में उनकी पिटीशन खारिज हो चुकी थी। यह भी इंपॉर्टेंट है कि प्रीवी काउंसिल में उन्होंने सजा कम करने की अपील नहीं की थी, बल्कि वायसराय द्वारा ऑर्डिनेंस के तहत स्पेशल ट्रिब्यूनल के गठन को चुनौती दी थी। उन वीरों का जीवन बचाने के लिए सारा देश दुआएं कर रहा था। gandhi जी पर भी भारी दबाव था कि वायसराय लॉर्ड इरविन के साथ होने वाले समझौते में भगत सिंह की फांसी को कैंसिल करने की शर्त पर अड़ जाएं, पर ऐसा नहीं हुआ। 5 मार्च 1931 को gandhi इरविन समझौता हो गया। gandhi जी ने कहा कि यदि भगत सिंह माफी मांग लें तो वे वायसराय पर दबाव डाल सकते हैं। इसके बाद lahore के प्रमुख लोगों ने विचार विमर्श कर वकील प्राणनाथ मेहता को भगत सिंह से मिलने सेंट्रल जेल भेजा। मेहता ने भगत सिंह से कहा कि हम एक पिटीशन तैयार करेंगे, आप उस पर साइन कर दीजिएगा। भगत सिंह ने पूछा, कैसी पिटीशन? प्राणनाथ मेहता ने कहा कि उस पिटीशन में दया याचना की जाएगी, पर इस तरह की भाषा होगी जिससे आपका सम्मान कम नहीं होगा। भगत सिंह इसके लिए तैयार नहीं थे और मेहता जिद पर अड़े थे। आखिर उनकी भावनाओं का ख्याल करते हुए भगत सिंह ने कहा, ठीक है, पिटीशन तैयार करके कल ले आना। प्राणनाथ मेहता खुशी-खुशी लौट गए। ये 19 मार्च 1931 की बात थी। उस रात 5 लोगों ने बैठकर पिटीशन का ड्राफ्ट तैयार किया। अगले दिन यानी 20 मार्च को प्राणनाथ मेहता वो ड्राफ्ट लेकर जेल भगत सिंह के पास गए। मेहता को देखकर भगत सिंह जोर से हंसे और कहा, यार रहने भी दो ड्राफ्ट, हम लोगों ने तो दया की प्रार्थना भेज दी है, बात यह है कि देर करना ठीक नहीं था। भगत सिंह की बात सुनकर मेहता बहुत हैरान हुए। दोस्तों, 20 मार्च 1931 को भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव ने पंजाब के गवर्नर के नाम जो पत्र भेजा, वैसी दया याचना इतिहास में किसी ने नहीं लिखी होगी। ये पत्र दया याचना नहीं बल्कि अनंत संघर्ष का शंखनाद था। देखते हैं क्या लिखा था भगत सिंह ने उस पत्र में। महोदय, सेवा में निवेदन है कि bharat की ब्रिटिश सरकार के सर्वोच्च अधिकारी वायसराय ने एक विशेष अध्यादेश जारी करके lahore षड्यंत्र अभियोग की सुनवाई के लिए एक विशेष ट्रिब्यूनल को गठित किया है, जिसने 7 अक्टूबर 1930 को हमें फांसी का दंड सुनाया। हमारे विरुद्ध सबसे बड़ा आरोप ये लगाया गया है कि हमने सम्राट जॉर्ज पंचम के विरुद्ध युद्ध किया है। न्यायालय के इस निर्णय से दो बातें स्पष्ट हो जाती हैं। पहली ये कि अंग्रेज जाति और भारतीय जनता के मध्य एक युद्ध चल रहा है। दूसरी यह कि हमने निश्चित रूप से इस युद्ध में भाग लिया है, अतः हम युद्धबंदी हैं। यद्यपि इसकी व्याख्या में बहुत सीमा तक अतिशयोक्ति से काम लिया गया है, तथापि हम ये कहे बिना नहीं रह सकते कि ऐसा करके हमें सम्मानित किया गया है। पहली बात के संबंध में हम तनिक विस्तार से प्रकाश डालना चाहते हैं।
हमारे विचार से प्रत्यक्ष रूप में ऐसी कोई लड़ाई छिड़ी हुई नहीं है और हम नहीं जानते कि युद्ध छिड़ने से न्यायालय का आशय क्या है, परंतु हम इस व्याख्या को स्वीकार करते हैं। इसके साथ ही हम इसको इसके ठीक अर्थों में समझना चाहते हैं। दोस्तों, ये बात सही है, Lahore षड्यंत्र केस में भगत सिंह के विरुद्ध इंडियन पिनल कोड 1860 के सेक्शन 121 के अंतर्गत सम्राट के विरुद्ध युद्ध छेड़ने का आरोप सिद्ध किया गया था। एक ओर इतना बड़ा ब्रिटिश साम्राज्य जिसमें सूरज नहीं छिपता था, दूसरी ओर 10-15 दीवाने और आरोप यह कि सम्राट के विरुद्ध युद्ध कर रहे थे। इसलिए भगत सिंह बड़ी विनम्रता से कहते हैं कि प्रत्यक्ष युद्ध नहीं चल रहा है और इसमें अतिशयोक्ति से काम लिया गया है। पर आगे स्पष्ट करते हैं, हम यह कहना चाहते हैं कि युद्ध छिड़ा हुआ है और यह लड़ाई तब तक चलती रहेगी जब तक शक्तिशाली व्यक्ति भारतीय जनता और श्रमिकों की आय के संसाधनों पर अपना एकाधिकार जमाए रखेंगे, चाहे ऐसे व्यक्ति अंग्रेज पूंजीपति, अंग्रेज शासक या सर्वथा भारतीय ही हों। उन्होंने आपस में मिलकर एक लूट जारी कर रखी है। यदि शुद्ध भारतीय पूंजीपतियों के द्वारा ही निर्धनों का खून चूसा जा रहा हो, तब भी इस स्थिति में कोई अंतर नहीं पड़ता। यदि आपकी सरकार कुछ नेताओं या भारतीय समाज के मुखियाओं पर प्रभाव जमाने में सफल हो जाए, कुछ सुविधाएँ मिल जाएँ अथवा समझौते हो जाएँ, उससे भी स्थिति नहीं बदल सकती। जनता पर इन सब बातों का प्रभाव बहुत कम पड़ता है। भगत सिंह स्पष्ट करते हैं कि युद्ध तो है पर पारंपरिक नहीं है, प्रत्यक्ष नहीं है। और ये युद्ध केवल ब्रिटेन के विरुद्ध नहीं है, यह युद्ध तो तब तक चलेगा जब तक गरीबों के साथ अन्याय होगा। फिर अन्याय करने वाले चाहे भारतीय ही क्यों ना हो। भगत सिंह आगे लिखते हैं, हमें इस बात की भी चिंता नहीं है कि एक बार फिर युवकों को धोखा दिया गया है और इस बात का भी भय नहीं है कि हमारे राजनीतिक नेता पथभ्रष्ट हो गए हैं और वे समझौते की बातचीत में इन निरपराध, बेघर और निराश्रित बलिदानियों को भूल गए हैं, जिन्हें दुर्भाग्य से क्रांतिकारी पार्टी का सदस्य समझा जाता है। हमारे राजनीतिक नेता उन्हें अपना शत्रु समझते हैं क्योंकि उनके विचार में वे हिंसा में विश्वास रखते हैं। हमारी वीरांगनाओं ने अपना सब कुछ बलिदान कर दिया है। उन्होंने बलिवेदी पर अपने पतियों को भेंट किया, उन्होंने अपने आप को भी न्यौछावर कर दिया, परंतु आपकी सरकार उन्हें विद्रोही समझती है। आपके एजेंट भले ही झूठी कहानियाँ बनाकर उन्हें बदनाम कर दें और पार्टी की ख्याति को हानि पहुँचाने का प्रयास करें, परंतु यह युद्ध चलता रहेगा। देखिए, gandhi इरविन समझौते में उन राजनीतिक बंदियों की रिहाई तो हो गई थी जो gandhi जी के सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में भाग लेकर जेल गए थे, लेकिन क्रांतिकारी गतिविधियों में भाग लेने वाले राजनीतिक बंदियों की रिहाई को gandhi जी ने अपने एजेंडा में नहीं लिया था।
ऐसे अनेक क्रांतिकारी थे जो अब भी जेलों में सड़ रहे थे। भगत सिंह आगे लिखते हैं, हो सकता है कि यह युद्ध भिन्न भिन्न दशाओं में भिन्न भिन्न रूप ग्रहण करे। कभी यह युद्ध प्रकट रूप ले ले, कभी गुप्त दशा में चलता रहे, कभी भयानक रूप धारण कर ले, कभी किसान के स्तर पर जारी रहे और कभी यह युद्ध इतना भयानक हो जाए कि जीवन और मरण की बाजी लग जाए। चाहे कोई भी स्थिति हो, इसका प्रभाव आप पर पड़ेगा। यह आपकी इच्छा है कि आप जिस परिस्थिति को चाहें चुन लें, परंतु यह युद्ध चलता रहेगा। इसमें छोटी छोटी बातों पर ध्यान नहीं दिया जाएगा। बहुत संभव है कि यह युद्ध भयंकर रूप धारण कर ले। यह उस समय तक समाप्त नहीं होगा जब तक कि समाज का वर्तमान ढांचा समाप्त नहीं हो जाता। प्रत्येक व्यवस्था में परिवर्तन या क्रांति नहीं हो जाती और सृष्टि में एक नवीन युग का सूत्रपात नहीं हो जाता। निकट भविष्य में यह युद्ध अंतिम रूप में लड़ा जाएगा और तब यह निर्णायक युद्ध होगा। साम्राज्यवाद और पूंजीवाद कुछ समय के मेहमान हैं। यही वह युद्ध है जिसमें हमने प्रत्यक्ष रूप से भाग लिया है। हम इसके लिए अपने पर गर्व करते हैं कि इस युद्ध को न तो हमने प्रारंभ किया और न ही यह हमारे जीवन के साथ समाप्त ही होगा। हमारी सेवाएँ इतिहास के उस अध्याय के लिए मानी जाएँगी जिसे यतेंद्र नाथ दास और भगवती चरण के बलिदानों ने विशेष रूप से प्रकाशमान किया। इनके बलिदान महान हैं। दोस्तों, बड़ी महत्वपूर्ण बात है जब भगत सिंह कहते हैं कि न तो यह युद्ध हमने शुरू किया है और न ही हमारे साथ यह समाप्त हो जाएगा। यह चलता रहेगा तब तक जब तक सृष्टि में नवीन युग का सूत्रपात नहीं हो जाता। वे अपने अमर बलिदानी साथी जतिन दास और भगवती चरण वोहरा के बलिदान से प्रेरित हैं। अपने बारे में बात करते हुए भगत सिंह कहते हैं, जहाँ तक हमारे भाग्य का संबंध है, हम बलपूर्वक आपसे यह कहना चाहते हैं कि आपने हमें फांसी पर लटकाने का निर्णय कर लिया है। आप ऐसा करेंगे ही। आपके हाथों में शक्ति है और आपको अधिकार भी प्राप्त है, परंतु इस प्रकार आप जिसकी लाठी उसकी भैंस वाला सिद्धांत ही अपना रहे हैं और उस पर कटिबद्ध हैं। हमारे अभियोग की सुनवाई इस वक्तव्य को सिद्ध करने के लिए पर्याप्त है कि हमने कभी कोई प्रार्थना नहीं की और अब भी हम आपसे किसी प्रकार की दया की प्रार्थना नहीं करते। हम आपसे केवल यह प्रार्थना करना चाहते हैं कि आपकी सरकार के ही एक न्यायालय के निर्णय के अनुसार हमारे विरुद्ध युद्ध जारी रखने का अभियोग है। इस स्थिति में हम युद्धबंदी हैं और इसी आधार पर हम आपसे मांग करते हैं कि हमारे प्रति युद्धबंदियों जैसा ही व्यवहार किया जाए, हमें फांसी देने के बदले गोली से उड़ा दिया जाए। क्या कमाल का हौसला है। और आखिर में लिखते हैं भगत सिंह, अब यह सिद्ध करना आपका काम है कि आपको उस निर्णय में विश्वास है जो आपकी सरकार के एक न्यायालय ने दिया है।
आप अपने कार्य द्वारा इस बात का प्रमाण दीजिए। हम विनय पूर्वक आपसे प्रार्थना करते हैं कि आप अपने सेना विभाग को आदेश दें कि हमें गोली से उड़ाने के लिए एक सैनिक टोली भेज दी जाए। आपके भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव। दोस्तों, खूब ढूंढा पर ऐसा जज्बा, ऐसी हिम्मत कहीं मिली नहीं। आज के लिए इतना ही। आपको यह जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। जय हिंद, जय bharat.